Hello dear student, I am Muslim Aslam, this is a lecture of Automata. Today we are going to discuss about pushdown automata for context free grammar. So student, previous lecture में हमने देखा था deterministic and non-deterministic PDA. तो I hope आपको अच्छे से clear हो गया होगा कि deterministic क्या होता है, non-deterministic क्या होता है. तो आज हम बात करेंगे pushdown automata की, जिसमें CFG को convert करेंगे PDA में. तो हमारा कोशन है, conversion from CFG to PDA. So I hope you understand all the CFG and PDA. Now let's see how to convert given CFG to PDA. So student, आपके पास given है CFG production, यह आपके पास given है, which is CFG. तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, test करना है, 010 की power 4 is acceptable by this PDA. तो जो आपको CFG production दे रखा और इसकी एक string दे रखी है, यह acceptable है this PDA के लिए. तो सबसे पहले हम इसको check करना होगा. तो जो आपने CFG देखी थी, CFG के यह 4 tuples होते थे, V, T, P, S. तो V for आपका non-terminal, T for terminal, और P for आपका क्या होता था, production rule, और S होता था आपका starting symbol. तो सबसे पहले हम इसके rules देख लेते हैं, जो आपका pushdown automata for context free grammar में जो इसके rules होते हैं, वो बहुत जरूरी हैं, सबसे पहले rules देख लेते हैं. तो rules आपकी क्या हैं, इसके four rules है, पहला rule है, अगर Q not हो, और आपकी कोई string अभी आई नहीं है, null है, और starting symbol दे रखा है, ठीके, तो क्या होगा, Q not होगा, और starting symbol जो S है, उसकी value लिखेंगे, तो S की value आपको पहले से determine है, तो S की value क्या है, 0, double B, ठीके, तो वो रख लेंगे, अगर R2 यहां कोई भी string होती है, कोई भी S की value होती है, वो आप यहां पे present करते हैं, ठीके, इसके बाद आप देखेंगे, R2, R2 पे Q 0, अगर आपकी कोई string null है, और B अगर production आए, तो B production आपको given है, तो B पे आप क्या रख सकते हो, 0S भी रख सकते हो, Q और कॉमा लगा के 0S भी दे सकते हो, 1S भी दे सकते हो, और 0 भी रख सकते हो, अगर B की जगा, ठीके, दूसरा rule यह हो गया, थर्ड रूल देख लेते हम इसका, थर्ड रूल आपका यह है, कि Q 0 जो है, अगर 00 है, अगर 2 times 0 है, तब आपकी condition null आएगी, 2 times 1 है, तब भी आपकी condition null आएगी, ठीके, तो सबसे पहले हम इसको कर लेते हमारी जो language given थी हमें question में, वो क्या थी, 0, 1, 0, 0 की power 4 था, यानि के 0, 1 और 4 time आपको 0 लेना था, ठीके, यहां पर मैंने वही किया है, 0, 1 और 0 की power 4 था, तो 4 time आपका 0 ले लिया, ठीके, आपके पास यह string given है, तो सबसे पहले हम क्या करेंग Q not हो गया हमारे पास यह string given है, हमने पूरी string ले लिए और S ले लिया, अब S की जगा हमने इसका transition mapping किये, तो Q not लिया है, और यह जो string given थी, वो ले लिया है, और S की जगा हमने क्या determined है हमारे पास, S की जगा हमारे पास था, 0, double, B, तो हमने S की जगा दिख लिया है, 0 और क्या करें गिए कि अगर आपका जो यह वाला जिरो और यह वाला जीरो से क्या हो जाएगा कैंसल हो जाए तो आपके पास क्या बचेगा k gusto one four times zero और डफल पी बचा अब अप इस भी कि जगा क्या पूट करेंगे इस B कि जगा पूट कर दीजिये वन एस क्योंकर हमारे पास बी के लिए क्या-क्या अध्र डेटरोमाइन लोट दे रखा तो हमने 1 कू लिया हमने 1 क्यू लिया अध्यू लिए रखा क्योंकर अगर 158 लिए तभी हमारा time zero बचे और S B बचा अब आप S B की जगह क्या रखोगे S की जगह आप 0 B B रख सकते हो क्योंकि S की जगह आपके पार एक यह option है वो है 0 double B तो आपने S की जगह 0 double B रख लिए हो और ये वाला B as it is S ही लिख दिया ठीक है उसके बाद आप क्या करेंगे कि ये ये वाला 0 है ये वाला 0 से कैंसल हो जाएगा तो आपके पास बच्चे का क्यू नौट triple zero और triple B ठीक है अब आप क्या करोगे जो ये B है इसकी जगह क्या रखोगे 1S तो नहीं रख सकते क्योंकि 0 हमें कैंसल करना है तो 0S रखेंगे ठीक है इस तो 0S भी रख सकते हैं और B की जगह हमेरा क्या डिटरमाइन था 0 भी था तो B की जगह हम 0 भी रख सकते हैं तो हम 0S ना रखके 0 रख देते हैं हमने इस B की जगह 0 रख दिया ये 0 से ये 0 कैंसल आउट हो गया तो आपके पास क्या बचा क्यू इनिशिल जो क्यू था और डवल 0 बचे और डवल B बचा ठीक है अब क्या करेंगे इस B की जगह भी आप क्या करेंगे 0 पुट कर देंगे तो ये वाले 0 से ये 0 कैंसल हो नारा जो 4th rule था 3rd rule था वो क्या कह रहा था कि अगर 0 0 आएंगे तो आपके नल आएगी स्ट्रिंग तो क्यू नॉट इस इकल टू नल तो आपको ये PDA आपका क्या हो गया फाइंड हो गया इस स्ट्रिंग से तो ये आपने PDA सबसे पहले लिया था कि आपका जो 3rd rule था वो convert करते हो अगर आपके पास ये language है तो आप अगर इसको stack में डालते तो stack में क्या होता है bottom of Z naught होता और आपकी जो 0 push हुआ है तो सबसे पहले 0 push होता जब 1 आया तो different ये पॉप हो जाता ठीक है ये वाला पॉप हो जाता फिर 0 आया तो क्या होता पुश होता फिर आपका 0 आया सबसे पहले क्यूं था आपका string क्या थी? 0,1 और 4 time 0 थे ठीक है तो 0 आया सबसे पहले आपका current input आया या निकिए input tape में सबसे पहले आपका 0 आया तो आपका current input आया ये और Z naught क्या है? आपका top of the stack क्योंकि जब सबसे पहले starting 0 आया तो top of the stack क्या था? z zero ता z zero है तो आपकी string आपको क्या मिली क्योंके जिरो जब push होगा तो आपको ये दोनों चीजे मिली zero e zero और z not यानि के आपको bottom of stack मिला ठीक है फिर उसके बाद आपका one मिला one मिला तो one मिलने पर आपका pop होगा one और zero हो गया तो ये null condition आपकी pop हो गया फिर आप Q2 पे आए दूसरी स्टेट पे आए जिस पे आपको 0 मिला या आपने पुश किया 0 Z0 क्योंकि आप वो पॉप हो गया तो आपका जो स्टेक में क्या बचाता Z0 बचाता तो आपकी जो स्टेंग मिली 0 Z0 हो गई उसके बाद आपको फिर से 0 मिला तो फिर आपका पुश हो रहा है यानि कि इसलिए हमने ये रिपीट पे लगा दिया क्योंकि आपको 0 आगे मिलते गए तो 0 और 0 पे कंडिशन आपकी क्या होती थी स्रिंग नल हो जाती थी तो हमने वो नल दे दी ऐसे आप final state आपकी मैंने कहा था null लगा देते नल 0 पे पहुचे तो null condition Z0 और Z आपका ये हो गया final PDA तो I hope आपको CFG से कैसे convert करते हैं PDA में अच्छे से clear हो गया होगा क्योंकि मैं इस type के question आपको पहले भी दिखा चुकी हो मैंने दो question कराये तो उन दो question से आपको अच्छे से clear हो गया होगा कि PDA कैसे design करते हैं तो I hope आपको ये भी अच्छे से clear हो गया होगा कि push down automata को कैसे context free grammar को हम push down automata में convert करते हैं तो student आज के लिए इतना ही thank you so much student